Hello students, welcome to my channel Commerce Notes. आज हम Crushing के बारे में पढ़ेंगे, जो कि हमें क्वेश्चन आता है कॉलेज एग्जाम में कि हमें एक्सप्लेन द टर्म Crushing, ये आता है, ठीक है, कि जो Crushing है इसको एक्सप्लेन करो। तो ये 15 मार्क्स में भी आ जाता है, 5 मार्क्स में भी आता है। अब जनरली देखा गया है कि ये 5 मार्क्स में आता है, बट अगर ये 15 में आ जाए तो उसे कैसे करना है, हम उस अकॉर्डिंगली कर रहे हैं। बट आप अगर पूरी वीडियो देखोगे तो आपको समझ आ जाएगा, फिर आप उस अकॉर्डिंग क्या है इसको करके आ सकते हो एग्जाम में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये ऑपरेशन एंड Project management से रिलेटेड टॉपिक है, जिसमें हमें क्या है Crushing टर्म को एक्सप्लेन करना आता है, क्योंकि Crushing क्या है, कंसेप्ट है जो कि लगाया जाता है, ठीक है। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं कि अगर ये आ जाए तो इसे कैसे अटैम्प्ट करना है। इस पीडीएफ के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, आप उसको ज्वाइन करके इसको ले सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्या बोला है कि अगर हम ऑपरेशन एंड Project management के टर्म में देखें Crushing को, मतलब अब हम किससे रिलेट कर रहे हैं, ये जो कंसेप्ट है किस सब्जेक्ट का है, प्रोडक्शन एंड OperationManagement. तो उसमें Crushing को क्या बोला गया है कि Crushing refers to a ProjectManagement technique. तो Crushing क्या है, ProjectManagement टेक्निक है। मतलब आपको कोई प्रोजेक्ट मिला है, आप मान लो मैनेजर हो, आपको एक प्रोजेक्ट बोला है कि आपको इस प्रोजेक्ट को काम इतने टाइम में करके देना है। तो अब आपके पास बहुत सारी टूल्स, बहुत सारी टेक्निक्स होंगे ना करने के उस प्रोजेक्ट को। तो आपके पास एक टेक्निक है Crushing. तो Crushing को आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। तो Crushing क्या है, एक ProjectManagement टेक्निक है जो प्रोजेक्ट को मैनेज करने में क्या है यूज़ किया जाता है, ठीक है। इसे यूज़ करते हैं ताकि एसेलरेट हो सके, जल्दी जल्दी हो सके हमारा प्रोजेक्ट, ठीक है। तो प्रोजेक्ट को अगर आपको टाइम पे कंप्लीट करना है या टाइम से पहले कंप्लीट करना है, ठीक है, या जल्दी कंप्लीट करना है, तो आप Crushing को यूज़ करते हो। Crushing एक टेक्निक है, ठीक है। कोई भी स्पेसिफिक टास्क है आपका प्रोजेक्ट के अंदर या फिर पूरे प्रोजेक्ट को ही आपको टाइम पे क्या है कंप्लीट करना है, तो आप क्या है Crushing टेक्निक को यूज़ कर सकते हो। Crushing involve allocating additional resources. अब होता क्या है Crushing में, इसमें हम ना एलोकेट, मतलब इसमें हम और यूज़ करते हैं एडिशनल रिसोर्सेज को, जैसे कि मैन पावर हो गया, ठीक है, इक्विपमेंट्स हो गया, बजट हो गया, to critical activities in order to reduce the overall project duration. तो बेसिकली ना वही है कि प्रोजेक्ट आप नॉर्मल बंदों के साथ इतने टाइम पे कर रहे थे, बट आप इसमें एडिशनल रिसोर्सेज को लगा के क्या है उसको जल्दी कर दोगे, है ना, सिंपल सी बात है। प्राइमरी ऑब्जेक्टिव Crushing का क्या होता है कि हमें प्रोजेक्ट को डेडलाइन पे क्या है फिनिश करना है। जो हमारी डेडलाइन है, जो हमारा टाइम दे रखा है उसके अंदर क्या है, शेड्यूल के अंदर हमें क्या है, जो भी हमें टाइम शेड्यूल दे रखा है उसके अंदर हमें अपने प्रोजेक्ट को कंप्लीट करके देना है। This is often done when there is a need to respond the changes in the project requirement. ये तब किया जाता है जब क्या है प्रोजेक्ट में कोई चेंज लाना हो या फिर उसका टाइम बोल दिया हो कि इतने आ, मतलब इतने तारीख को नहीं अब इतने तारीख को चाहिए, तो कहीं ना कहीं स्पेसिफिक टास्क हो गया प्रोजेक्ट का या पूरा प्रोजेक्ट ही अगर टाइम पे डेडलाइन पे आपको देना है तो आपको इस टेक्निक को यूज़ कर सकते हो जिससे आप प्रोजेक्ट को मैनेज कर सकते हो, ठीक है। करना क्या है इसमें, एडिशनल रिसोर्सेज को इंट्रोड्यूस करना है, चाहे वो मैन पावर हो, चाहे वो इक्विपमेंट्स हो, चाहे वो बजट हो, ठीक है। कहाँ पे इंट्रोड्यूस करना है, क्रिटिकल एक्टिविटीज़ में। What do you mean by critical activities, important activities, है ना, ठीक है, ताकि हम रिड्यूस कर सके ओवरऑल टाइम ड्यूरेशन और जल्दी जल्दी खत्म कर सके, ठीक है। उसके बाद बोल रहे हैं कि उसके बाद बोला है this is often done when there is a need to respond changes in project requirement. अगर कस्टमर की डिमांड कुछ अलग होगी या एक्सटर्नल फैक्टर्स कुछ आ रहे हैं तो आ, मतलब उनकी वजह से हमें जल्दी जल्दी क्या है प्रोजेक्ट कंप्लीट करना है। फॉर एग्जांपल आपको एक प्रोजेक्ट मिला था, अब जो जिसने दिया था, जिस कस्टमर ने दिया था, वो क्या है उसकी डिमांड चेंज हो गई, वो कह रहा है इतने टाइम पे चाहिए मुझे तो जल्दी चाहिए, तो फिर तब आपको ये करना पड़ता है, ये टेक्निक लगानी पड़ती है, ठीक है, या कोई चेंजेस आ गए तब आपको ये टेक्निक लगानी पड़ती है, ठीक है। तो मैनेजर को क्या है ये टेक्निक यूज़ कर, मैनेजर यूज़ करते हैं इसको, या फिर जो भी प्रोजेक्ट बना रहा है वो क्या है इसको यूज़ कर सकता है, ठीक है। तो होप आपको Crushing का थोड़ा थोड़ा मतलब क्या है आ, समझ आ रहा हो और पूरी वीडियो देखना तो आपको अच्छे से आ जाएगा। अब चलिए और आगे चलते हैं हम। While Crushing can help the expedite a project, it typically come at an increased cost. अब ऑब्वियसली बात है, देखो एडिशनल एकदम से आपको रिसोर्सेज लगाने हैं तो महंगा भी होगा, है ना, महंगा पड़ेगा ये, ठीक है। This additional resources allocate to expedite the project may lead to higher labour cost. तो इससे क्या होता है, एट ए टाइम आपको क्या है ज़्यादा मैन पावर लानी पड़ेगी, तो उस टाइम पे ज़्यादा भी पे करना पड़ सकता है उसको, ठीक है, क्योंकि आप एकदम से मंगा रहे हो ना लेबर्स को, इक्विपमेंट्स को, तो आपको ज़्यादा पैसे भी देने पड़ते हैं, तो कहीं ना कहीं ये डिसएडवांटेज में भी कह सकते हैं हम कि थोड़ा सा ये महंगा पड़ जाता है, ठीक है। देयरफॉर जो प्रोजेक्ट मैनेजर है उसको केयरफुली, मतलब केयरफुली देखना चाहिए कि कितनी कॉस्ट में मेरा कितना बेनिफिट हो रहा है, ठीक है। मुझे इस तरीके से वो करना है, क्योंकि वही बात होगी ना, आपको टाइम पे जल्दी करना है, बट ये भी तो नहीं है कि प्राइस ही बढ़ा दोगे उसका, इतना भी तो नहीं होता है ना। चलो थोड़ा बहुत बढ़ा दिया वो बात अलग है, पर इतना भी नहीं बढ़ाना, तो आपको देखना पड़ेगा कि कितनी कॉस्ट लगाऊँ, कितना बेनिफिट होगा मुझे, कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस आपको यहाँ से देखना पड़ेगा, ठीक है। तो सारी चीज़ें देखनी पड़ेगी कि एडिशनल रिसोर्सेज भी अगर लगा रहे हो तो वो प्रॉपर सोर्स से हों, ठीक है, ऐसे नहीं है कहीं से भी महंगे लेके आ गए ये सब। उसके बाद बोल रहे Crushing is often represent graphically on a project critical path. अब आपने ये बनाया होगा क्रिटिकल पाथ, है ना, तो यहाँ पर वही बोला कि जो Crushing है उसको हम रिप्रेजेंट करते हैं ग्राफिकली, ठीक है, ग्राफिकली इंपॉर्टेंट है, Crushing को ग्राफिकली रिप्रेजेंट करते हैं प्रोजेक्ट के क्रिटिकल पाथ में, which is sequence of task, जो क्या बताता है, सीक्वेंस ऑफ टास्क बताता है और डिटरमाइन करता है कि मिनिमम टाइम कितना लगेगा एक प्रोजेक्ट को कंप्लीट होने में। तो बेसिकली आपने क्या किया, आपने एक प्रोजेक्ट का क्रिटिकल पाथ बनाया, ठीक है, ग्राफिकली, उसमें आप क्या है Crushing को रिप्रेजेंट करोगे कि एक टाइम को, मतलब एक प्रोजेक्ट को खत्म होने में कम से कम कितना टाइम लग सकता है, अगर ये पाथ ढूंढ लिया, this is Crushing. तो वही बोला है कि मिनिमम टाइम कितना लगेगा हमारा प्रोजेक्ट को खत्म होने में, ठीक है। बाय आइडेंटिफाई क्रिटिकल एक्टिविटीज़, जब आपने क्रिटिकल एक्टिविटीज़ को आइडेंटिफाई कर लिया और एलोकेट कर लिए रिसोर्सेज, तो जो प्रोजेक्ट मैनेजर है वो इफेक्टिवली रिड्यूस कर सकता है प्रोजेक्ट का time without affecting non critical task, और वो नॉन क्रिटिकल टास्क को छेड़ेगा तक नहीं, बस क्रिटिकल एक्टिविटीज़ में ये सारी चीज़ें होंगी, ठीक है। तो it is important to note that Crushing is just one of many project management technique. अब ये इंपॉर्टेंट है कि Crushing एक टेक्निक है, वेरियस अदर टेक्निक्स है जिससे और जल्दी क्या है हम प्रोजेक्ट को टाइमली मैनेज कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं, बट हम तो Crushing पढ़ रहे हैं ना, तो उस रिस्पेक्ट में पढ़ रहे हैं हम, ठीक है। एंड जो इसकी एप्लीकेबिलिटी है वो डिपेंड होती है कि स्पेशल स्पेसिफिक सर्कमस्टांसेस कैसे हैं, क्या प्रोजेक्ट के कॉन्स्ट्रेंट्स हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ में भी ऐसा नहीं है कि जैसे Crushing है, फॉर एग्जांपल आपके एडिशनल रिसोर्सेज ही नहीं मिल रहे हैं तो आप Crushing नहीं लगा सकते हो, तो वो डिपेंड करता है कि उस टाइम पे सर्कमस्टांसेस सिचुएशंस कैसी है, तब Crushing क्या है अपना वो दिखाती है, बेनिफिट दिखाती है, या फिर अगर आपके पास रिसोर्सेज हैं आप मैनेज कर सकते हो तो Crushing लगा सकते हो, ठीक है। उसके बाद बोला है कि चलिए अब एक एग्जाम्पल से देखते हैं कि Crushing को कैसे यहाँ पे हम क्या कहते हैं वो कर सकते हैं, इसकी इंपॉर्टेंस देख सकते हैं। तो let consider a construction project है, एक एग्जांपल ले रहे हैं हम, ठीक है। इसमें हमें कंसेप्ट ऑफ Crushing लगाना है। इमेजिन अ सिनेरियो, अब इमेजिन करो एक situation when a company is building a commercial office building. Company क्या है, मतलब एक कमर्शियल ऑफिस बिल्डिंग को बिल्ड कर रही है, जो ओरिजिनल प्रोजेक्ट का शेड्यूल था कि बारह महीने में उसको कंप्लीट करना है। However due to unforeseen circumstances पर एकदम से कुछ अनफोर्सिन अनएक्सपेक्टेड सर्कमस्टांसेस हुए जिसमें क्या है मार्केट कंडीशन चेंज हो गई और जो क्लाइंट की रिक्वेस्ट पे क्या है हमें वो दस महीने के अंदर अंदर क्या है उसको पूरा करके देना है, ठीक है। तो चेंजेस के अकॉर्डिंग क्या आपको बारह बारह महीने में करना था पर अब दस महीने में करना है। तो जो प्रोजेक्ट मैनेजर है उसने असेस किया सिचुएशन और आइडेंटिफाई किया कि क्या क्या क्रिटिकल पाथ है, कौन कौन से इंपॉर्टेंट पाथ है, ठीक है, which include task that if delayed would directly impact, मतलब ऐसे कौन कौन सी इंपॉर्टेंट एक्टिविटीज़ है अगर जिसमें डिले आ गया तो मेरा पूरा का पूरा प्रोजेक्ट क्या है बहुत लेट हो जाएगा या पूरे बारह महीने में ही होगा। तो मेरे को इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो मेन होते हैं उनको ढूंढना है, ठीक है। फिर वो directly impact the overall project of the duration. तो सम क्रिटिकल पाथ उसने ढूंढे, ठीक है, जिसको उसको लगा कि भाई ये अगर ये वो हो गए ना, मतलब इनमें अगर कोई भी दिक्कत आ गई तो फिर प्रोजेक्ट क्या है टाइम पे नहीं मैनेज हो पाएगा। तो बोला कि some critical some critical task in the construction project might include obtaining necessary permit, जैसे कि था कि बनाना है तो कुछ नेसेसरी परमिट लेने थे, ठीक है, फाउंडेशन होती है जो उस बिल्डिंग की वो बनानी थी, ठीक है, स्ट्रक्चर बनाना था, ठीक है, तो ये सब, तो भाई ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये पहले ढूंढो, ठीक है, और फिर ये ढूंढो कि यार ये जो इंपॉर्टेंट है ना इनको कुछ नहीं होना चाहिए, ये तो आराम से चले तभी प्रोजेक्ट क्या जल्दी जल्दी होगा, ठीक है। तो क्रिटिकल पाथ बेसिकली हमने ढूंढ लिया, इंपॉर्टेंट एक्टिविटीज ढूंढ ली हमने। To meet the new deadline, अब हमें नई डेडलाइन पे क्या है उसको कंप्लीट करना है। जो प्रोजेक्ट मैनेजर है वो डिस, ये डिसाइड करेगा कि अब हम एम्प्लॉय करते हैं Crushing को, मतलब यहाँ पे कंसेप्ट लगाते हैं आपका Crushing का, ठीक है। तो अब देखिए कि Crushing लगेगी कैसे। तो सबसे पहले हमारा फर्स्ट स्टेप क्या था, आइडेंटिफाई करने थे हमने क्रिटिकल पाथ एक्टिविटीज़ को, इंपॉर्टेंट कौन कौन सी एक्टिविटीज़ है, ठीक है। अब जैसे ही हमने बता दिया, ढूंढ लिया मैंने कि हाँ यार चार इंपॉर्टेंट एक्टिविटी है, अब उस चार इंपॉर्टेंट एक्टिविटी में additional man power, additional equipments को लगाया जाएगा, ठीक है। तो सेकंड स्टेप क्या है, एलोकेट एडिशनल रिसोर्सेज, तो एलोकेट किया जाएगा इसमें एडिशनल रिसोर्सेज को। Then update किया जाएगा स्केड्यूल को। अब वहाँ पे और लोग लगाए हैं तो अब ऑब्वियसली बात है जो वो ऑलरेडी काम मान लो एक महीने में होना था, तो अब एडिशनल रिसोर्सेज के लगाने के बाद अब वो पंद्रह दिन में हो जाना चाहिए ना, तो उनको शेड्यूल भी तो बोल, अब डेडलाइन दूसरी देंगे ना उन्हें हम। तो क्या बोला है, विद द इंक्रीज रिसोर्सेज जो टाइम रिक्वायर्ड था उस चीज़ को करने का या उस फाउंडेशन को जो बिल्डिंग का हम लगा रहे थे, स्ट्रक्चर बना रहे थे, वो क्या है थोड़ा आ, मतलब हम जल्दी कर देंगे, तो बारह से दस कर दिया हमने, ठीक है। फिर हम मॉनिटर करेंगे प्रोग्रेस की, जो हमने सोचा है, जिस अकॉर्डिंग हमने क्रिटिकल पाथ एक्टिविटीज़ को ढूंढा है, वहाँ पे Crushing का कंसेप्ट लगाया है, वो ठीक चल रहा है नहीं चल रहा, अगर होल्ट आ रहे हैं तो कहाँ आ रहे हैं, इसको कैसे ठीक किया जा सकता है, ये सब हम देखेंगे, ठीक है। अगर कोई भी डिले हो रहा है तो उसको प्रॉम्प्टली क्या है एड्रेस किया जाएगा, उसको तुरंत क्या है सॉल्व किया जाएगा। तो अब हम इसका देखो कंक्लूजन देख लेते हैं। तो यहाँ पे हमने देखो Crushing समझ लिया, ठीक है, अच्छा खासा हमने उसका मीनिंग समझा, फिर हमने क्या है उसके फिर एक एग्जाम्पल देखा, फिर उसको कैसे अप्लाई कर रहे हैं Crushing को वो देखा। अब हम इसका क्या देख लेते हैं, समरी देख लेते हैं। While Crushing may successfully lead to an earlier competition, it, uh, uh, completion, it is important to recognize that it often comes with increased cost. देखो यहाँ से ये तो पता लग रहा है कि हम जल्दी जल्दी क्या है इसकी हेल्प से प्रोजेक्ट को कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है, अगर हमने अच्छे से इसको अप्लाई किया। पर इससे ये भी पता लग रहा है कि इंक्रीज हो जाती है कॉस्ट, ठीक है, जो एडिशनल रिसोर्सेज है, ठीक है, वो लग जाते हैं, ओवर टाइम पे करना पड़ता है, अगर ऑलरेडी जो लोग हैं उनको उनसे ओवर टाइम करा रहे हैं तो उनको ओवर टाइम का पे करना पड़ेगा, या फिर बाहर से एडिशनल लेबर्स ला रहे हैं तो उन्हें उनकी वेजेस देनी पड़ेगी, ठीक है। तो इससे कहीं ना कहीं जो हाई हायर कॉस्ट पड़ जाती है उस प्रोजेक्ट की, ठीक है।
तो देयरफॉर जो डिसीजन है कि क्रैश, Crushing लगानी है प्रोजेक्ट में, वो केयरफुली इवेल्युएट करना चाहिए, अ, टाइम को और कॉस्ट को दोनों को देख के, ठीक है, इन दोनों की इंपॉर्टेंस को देखते हुए, ठीक है। उसके बाद हम इसके थोड़े से एडवांटेजेस भी देख लेते हैं कि अगर आपको देखो अगर फिफ्टीन मार्क्स में आ जाए फिर आपको ये सब करना है, बट अगर फाइव मार्क्स में आ जाए तो आप सिर्फ इसका मीनिंग दे देना और थोड़ा सा ही एग्जाम्पल दे देना एंड एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस दे देना, उसमें भी आप उसके ब्लैक पॉइंट लिख दोगे तो इनफ है, मोर देन इनफ है, ठीक है। बट फिफ्टीन मार्क्स के अकॉर्डिंग क्या है ये वीडियो है तो हमको तो पूरा देखना पड़ेगा। तो फास्टर प्रोजेक्ट कंप्लीटेशन क्या हो रहा है एडवांटेजेस में, इतना हमने पढ़ा ऊपर, तो फास्ट जल्दी जल्दी हो रहा है प्रोजेक्ट कंप्लीट, है ना। क्विक रिस्पॉन्सेज टू चेंज, जैसे ही कोई चेंज आएगा हम तुरंत क्या है, अ, उसके अकॉर्डिंगली क्या है एडजस्ट कर सकते हैं, क्यों, क्योंकि हमारे पास Crushing की टेक्निक है, ठीक है। मीट कॉन्ट्रैक्चुअल ऑब्लिगेशन, अगर कोई कॉन्ट्रैक्चुअल ऑब्लिगेशन, कॉन्ट्रैक्चुअल ऑब्लिगेशन होता है कोई कॉन्ट्रैक्ट मिला है मुझे तो उसको, अ, उन्होंने बोल दिया कि वही द-, बारह महीने से दस महीने के अंदर अंदर इसको क्या करो कंप्लीट कर दो, हमें क्या है मतलब, अ, दस महीने के अंदर चाहिए, तो हम क्या उस, उस जो ये कॉन्ट्रैक्चुअल ऑब्लिगेशन है उसको मीट कर सकते हैं ना Crushing के टेक्निक से। इंप्रूव्ड Resource Utilization, और अच्छी तरीके से रिसोर्स को कैसे यूटिलाइज करना है वो हम इसमें सीख रहे हैं, ठीक है। और कहीं ना कहीं इससे सेटिस्फैक्शन होती है, ठीक है। जो भी इस प्रोजेक्ट से रिलेटेड पार्टीज थी उन्हें स्टेक होल्डर बोलते हैं ना, मतलब जो भी किसी पर्टिकुलर, अ, चीज़ से रिलेटेड पार्टीज हैं वो सारों की सेटिस्फैक्शन यहाँ पे होगी, क्यों, क्योंकि मैंने भी जल्दी करके दे दिया, ठीक है। फिर जो सामने वाले ने डिमांड की थी कि मुझे जल्दी चाहिए उसको भी टाइम पे मिल गया, तो ठीक है, अ, ये होते हैं इसके एडवांटेजेस। अब हम देख लेते हैं इसके डिसएडवांटेजेस। तो डिसएडवांटेज में बोला है कि यार इंक्रीज हो जाती है कॉस्ट, ये तो साफ दिख रहा है, है ना। उसके बाद है रिसोर्सेज स्ट्रेन, की रिसोर्सेज कहाँ से लाए, ठीक है, है नहीं है, कैसे अरेंजमेंट किए, ये भी होती है। Then risk of error and rework, कभी कभी क्या है जल्दबाजी में थोड़ी सी रिस्क, अ, वो भी ये चांसेस होते हैं कि एरर्स हो जाए हमारे, ठीक है, अ, ये टेक्निक अप्लाई करते हुए, ठीक है। उसके बाद है लिमिटेड एप्लीकेबिलिटी, कह रहे हैं कि जो Crushing है ना वो सु-, अ, हर जगह पे सुटेबल नहीं, अ, सु-, सुटेबल नहीं होती है, हर जगह पे ये हर प्रोजेक्ट में नहीं लग जाती है, ठीक है। कुछ ऐसी सिचुएशन होती है जहाँ पे क्या है, अ, Crushing की टेक्निक नहीं भी लगती है, ठीक है। और, अ, ये भी है कि Crushing एक टेक्निक है, पर उसके लिए जहाँ ये नहीं लग रही वहाँ दूसरी टेक्निक्स लग रही होंगी, ठीक है। पोटेंशियल स्कोप रिडक्शन, इसमें क्या बोल रहे हैं कि इन, अ, सर्टेन एग्जाम्पल्स, एग्जाम्पल्स में देखा गया है जो Crushing है ना इसमें क्या हो रहा है कि कटिंग कॉर्नर्स और रिड्यूसिंग द प्रोजेक्ट स्कोप, मतलब कहीं ना कहीं ना प्रोजेक्ट की जो एफिशिएंसी होती है, प्रोजेक्ट जो जितना अच्छा होना होता है ना उतना नहीं आता, क्यों, क्योंकि हमें बोला है कि जल्दी करके दो, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये बोला है कि डेडलाइन को कंप्लीट करते करते कहीं ना कहीं क्या है हमारा जो इसका वो है वो कहीं ना कहीं इनएफिशिएंट रह जाता है। फिर है लिमिटेड लॉन्ग टर्म सस्टेनेबिलिटी, क्या बोल रहे हैं जो Crushing is often short term, तो ये ना शॉर्ट टर्म है, ठीक है, अ, सो-, अ, शॉर्ट टर्म सॉल्यूशन देती है, इमीडिएट नीड्स को, अ, ये मीट कर देती है, but it may be, uh, it may not be a sustainable approach, पर ये लॉन्ग रन के लिए क्या एक सस्टेनेबल अप्रोच नहीं है, ठीक है, इस पर कॉन्टिन्यूस रिलाई नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अगर इमीडिएटली कुछ कुछ सर्कमस्टांसेस में अगर आपको प्रोजेक्ट को जल्दी, अ, देना है कोई चेंजेस की वजह से तो आप कर सकते हो, ऐसा नहीं है कि हर जगह पर हर जितने भी प्रोजेक्ट मिल रहे हैं आपको आप Crushing का टेक्निक वहाँ पे लगा दोगे, ठीक है। तो यही बोला है कि लॉन्ग टर्म सस्टेनेबिलिटी नहीं है, शॉर्ट टर्म में इमीडिएट नीड्स को क्या है इसके थ्रू इस टेक्निक्स को लगा के क्या आप प्रोजेक्ट को जल्दी फुलफिल कर सकते हो टाइमली, ठीक है। तो होप आपको एक Crushing का कंसेप्ट समझ आया हो, ठीक है। इसका पूरा अगर आपने देखा होगा तो ऑब्वियसली बात है आपको आ ही गया होगा, थोड़ा थोड़ा आया ही होगा, है ना। तो अगर आपको वीडियो समझ आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.